तो आप लोगों ने तो सोचा ही होगा कि भाई डामर रोड बनाने ज्यादा पैसा लगता है या फिर सिमेंट का रोड बनाने ज्यादा पैसा लगता है तो चलिए मैं आज आप लोगों को बताता हूँ अगर मैं बात करू डामर रोड बनाने के लिए तो initial cost इसकी बहुत ज़ादा कम होती है मतलब क्या? मतलब जब यह बनता है तो इसे बनाने ज़ादा पैसा नहीं लगता है लेकिन इसकी maintenance cost बहुत ज़ादा होती है मतलब इसे सुधारने में बहुत ज़्यादा पैसा लगता है आप लोगों ने देखा होगा कुछ लोग इसे सुधारते हैं कुछ लोग तुटा हुआ ही छोड़ देते हैं और उसी के साथ अगर मैं रिजिट प्योमेंट की बात करूँ मतलब की concrete road की, cement के road की तो उसे बनाते वक्त बहुत ज़्यादा पैसा लगता है मतलब उसकी initial cost high होती है लेकिन उसकी maintenance cost बहुत ज़्यादा कम होती है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएए की कौन सा road ज़्यादा अच्छा है